हेलो फ्रेंड्स, मैं doctor Amit Mittal, senior consultant Durlabh ji hospital Jaipur and director Mittal hand micro surgery centre Jaipur. मैं आज आपके सामने उन लोगों के लिए टॉपिक लेकर आया हूँ जो कि एसएससी की प्रिपरेशन करते हैं, आर्मी, पुलिस या किसी नेवी और एयरफोर्स की एग्ज़ाम के लिए सिलेक्शन के लिए तैयारी करते हैं। उन लोगों के लिए आज ये टॉपिक बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक है, ये मैं मानता हूँ। ये वीडियो इस उद्देश्य से बनाया जा रहा है, जो लोग इस एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे होते हैं एसएसबी, एयरफोर्स की या नेवी की, वो रिटन एग्ज़ाम तो पास कर लेते हैं और फिर वो फिज़िकल एग्जामिनेशन में जब ऑर्थोपेडिक डिपार्टमेंट में आते हैं तो जब वो उनको पता चलता है कि वो ऑर्थोपेडिक डिपार्टमेंट में रिजेक्ट हो गए हैं तो वो बहुत ही आश्चर्य होते हैं कि वो कहते हैं कि सर हमें तो कोई दिक्कत ही नहीं है, हम तो सारा काम कर रहे हैं, हमारी सर सिर्फ थोड़ा बहुत ही तो टेढ़ा है और कोई दर्द नहीं होता, हम सारे काम कर लेते हैं, ऐसा वो बोलते हैं। लेकिन उनको रिजेक्ट कर दिया जाता है और फिर वो उनको कुछ टाइम दिया जाता है टेम्प्रेरी रिजेक्शन के लिए कि आप डॉक्टर से मिलें और इसको ठीक करवा कर आएँ। तो जब ये पेशेंट्स रिजेक्ट हो जाते हैं फिर ये स्पेशलिस्ट डॉक्टर को ढूंढ रहे होते हैं और परेशान रहते हैं। तो मैं आपको आज वो चीज़ें बताता हूँ जो ऑर्थोपेडिक डिपार्टमेंट में फ़िज़िकल टेस्ट में चेक करते हैं, जिसके कारण ये रिजेक्ट हो जाते हैं और इन लोगों को पता भी नहीं होता कि इनको ऐसी प्रॉब्लम थी। हाँ, तो फिज़िकल एग्जामिनेशन में सबसे पहले आपको सिर्फ अंडरवियर पहनने के लिए बोला जाता है और जो बाकी सारे कपड़े हैं उनको उतार कर साइड में रखने के लिए बताया जाता है। जब ये पेशेंट्स ऑर्थोपेडिक डिपार्टमेंट में आते हैं तो सबसे पहले हम उनकी पीछे से जो रीढ़ की हड्डी होती है उसको चेक करते हैं। उसमें देखते हैं कि जो रीढ़ की हड्डी है बिल्कुल स्ट्रेट है या साइड में कर्व्ड है, या और फिर उनको बेंड करके आगे बोला जाता है और देखा जाता है कोई भी कुबड़ा या कोई भी स्वेलिंग बढ़ रही है या नहीं बढ़ रही है। ये रीढ़ की हड्डी में देखा जाता है, जो कि लोगों को पता नहीं होता कि पीछे से वो अपने बॉडी को नहीं देखते हैं कि उसमें थोड़ा कर्व होता है जिसके कारण वो रिजेक्ट हो सकते हैं। जब ये रीढ़ की हड्डी हो जाता है फिर वो टांग को देखते हैं जो दोनों घुटने और जो फुट को मिलाकर फिर उनकी अलाइनमेंट चेक की जाती है कि जो घुटने हैं वो ज़रूरत से ज़्यादा दूर तो नहीं चलेंगे, जिसको जिनू वेलगम बोलते हैं, और किसी के घुटने ज़रूरत से ज़्यादा पास आ जाते हैं और फुट दूर चले जाते हैं तो उसको जीनू वैरम बोला जाता है। तो ये प्रॉब्लम ज़्यादातर nutrition deficiency, vitamin D deficiency की बचपन के टाइम होती है, जो टाइम के साथ बढ़ जाती है और फिर जब वो चलते हैं तो देखने में तो चल पाते हैं, दौड़ पाते हैं, लेकिन जब उनको खड़ा किया जाता है तो उनकी टांग थोड़ी टेढ़ी दिखती है। फिर जो उनके फुट और टोज़ और एंकल जो होता है उसको देखा जाता है, उसमें उनको जो टोज़ हैं उनके ऊपर खड़ा किया जाता है, कहा कहा जाता है कि इस पर खड़े हो और हील के ऊपर खड़ा किया जाता है और फिर देखा जाता है कि कोई वीकनेस तो नहीं है काफ मसल्स की या टांगों की। और जब वो खड़े होते हैं तो पूरा शरीर का भार उठा पा रहे हैं नहीं उठा पा रहे हैं, और कहीं पर उठाने के टाइम कहीं भी जो काफ मसल्स होती हैं, जो खून की नसें होती हैं, वो फूल जाती हैं तो उसको वेरिकोज वेन बोला जाता है, जिसके कारण वो रिजेक्ट हो जाते हैं, जो उनको पता भी नहीं होता और वो इसको नॉर्मल फाइंडिंग समझते हैं कि हाँ हर एक की नसें दिखती हैं ये तो ये नॉर्मल चीज़ है, क्योंकि उनको दौड़ने में और किसी भी काम करने में कोई परेशानी नहीं होती है। जब ये हो जाता है तो फिर वो उनका लास्ट में पार्ट आता है shoulder, elbow, wrist, hand and fingers. तो ये एक ऐसा पार्ट है बॉडी का जो छुपाई भी नहीं छुपता है, हमेशा एक्सपोज रहता है, कोई भी इसको कवर करके नहीं रखता है और वो हमेशा डेली अपने पार्ट को देख रहा होता है और उसको कोई भी कमी महसूस नहीं होती। लेकिन जब वो एग्जामिनेशन में जाता है हमारे ऑर्थोपेडिक डिपार्टमेंट में तो हम उनके शोल्डर को देखते हैं, उसका मूवमेंट चेक करवाते हैं पूरा ऊपर उठाने के लिए, ऐसे करने के लिए, इसको साइड में लाने के लिए, अंदर लाने के लिए और इसको अंदर टाइट करने के लिए। तो कई लोगों को इसमें वीकनेस होती है, जो कि जब उनको कोई चीज़ सामान उठाने के लिए बोला जाता है तो फिर उनका थोड़ा जो पावर है एक हाथ से दूसरे हाथ के में कंपेयर में जब चेक करते हैं तो कम होता है, तो इसके कारण भी वो रिजेक्ट हो जाते हैं। या कभी बचपन में चोट लग जाती है उनके तो एक बार कंधा निकल चुका होता है और फिर दोबारा जब भी वो इसको हाथ को ऊपर करते हैं तो उनको हमेशा डर लगा रहता है कि कंधा ना निकल जाए, तो उस चीज़ को चेक किया जाता है। फिर उनके जो कोहनी होती है उनको सीधा करवाया जाता है। तो कई लोगों के बचपन में चोट लगी होती है, यहाँ पे गिर जाते हैं बाइक से, तो वो प्लास्टर से ठीक करवा लेते हैं और उसके कारण हाथ थोड़ा सा बाहर होता है या और कईयों का हाथ थोड़ा अंदर हो जाता है, तो जिसको हम क्यूबाइटस वेलगस बोलते हैं। अगर वो हाथ थोड़ा सा बाहर होता है और अगर अंदर आ जाता है क्यूबाइटस वेरस बोलते हैं, उसके कारण भी उनको रिजेक्शन मिल जाता है। फिर जो रिस्ट होता है उसका रेंज ऑफ मूवमेंट चेक किया जाता है साइड साइड में और ये रोटेशन चेक किया जाता है। कई लोगों का कलाई का फ्रैक्चर हो जाता है, उसके कारण वो प्लास्टर ले लेते हैं और फिर उनका हाथ जो रोटेशन है जब उनको चेक किया जाता है तो जैसे ये पेन है इसको ऐसे कर करके चेक किया जाता है, तो अभी ये देख रहे हैं आप तो बिल्कुल ये पैरेलल है। जैसे एक और पेन मैं लेता हूँ आपके लिए, जैसे ये एक ये पेन है तो जब इसको ऐसे करवाते हैं तो बिल्कुल इस साइड पैरेलल आना चाहिए और जब ऐसा बिल्कुल स्ट्रेट होना चाहिए। लेकिन जिस हाथ में चोट लगी होती है तो उनका पेन थोड़ा ऊपर रह जाता है इस साइड में, या जब इस साइड करते हैं तो ऊपर रह जाता है, पूरा ऐसे नहीं आ पाता। तो बिल्कुल पैरेलल होना चाहिए ये पेन ग्राउंड के, तो इससे पता चल जाता है कि उनके यहाँ पर कोई चोट थी। फिर उनके फिंगर्स का चेक किया जाता है, उनको फुल स्ट्रेट करने के लिए बोला जाता है और फुल मोड़ने के लिए बोला जाता है ऐसे करने के लिए। तो जब ऐसे देखते हैं तो तब उनके कोई ना कोई डिफॉर्मिटी या वीकनेस नज़र आती है और फिर किसी चीज़ को टाइट पकड़ते हैं, जैसे उंगली को टाइट पकड़ने के लिए बोलते हैं या ऐसे टाइट पकड़ने के लिए बोलते हैं, तो जो छिपी हुई चीज़ें हैं जो कि दिखती नहीं हैं वो उनको दिखने लगती हैं। और फिर उन वो कहते हैं कि सर ये तो बहुत छोटा सा है, मैं तो सारा काम कर लेता हूँ सर, मेरे को रिजेक्ट मत कीजिए, ऐसा उनका कहना होता है। जब इन लोगों से पूछा जाता है कि ये चोट कैसे लगी तो ज़्यादातर जो कारण आता है वो आता है कि उनके खेल के कारण हुई। जो ये लोग खेलते हैं क्रिकेट, बास्केटबॉल, वॉलीबॉल खेलते हैं, उसके कारण बॉल से फिंगर में या तो फ्रैक्चर हो जाता है या लिगामेंट टूट जाता है या कोई हड्डी बाहर आ जाती है, जिसको ऐसी लोकली उसको छोटी चोट मानकर उस पर प्लास्टर या बैंडेज या स्ट्रैपिंग कर दी जाती है और फिर वो अपना काम करने लगता है। और जब वो ऑर्थोपेडिक डिपार्टमेंट में टेस्ट के लिए आते हैं तो पता चलता है कि फिंगर में ग्रिपनेस कम है या थोड़ी डिफॉर्मिटी है, पूरा नहीं मुड़ता। जैसे अगर ये देखते हैं हम तो पूरा मूवमेंट पूरा इतना इतना मुड़ता है, लेकिन उनका थोड़ा सा इतना मुड़ता है या इतना मुड़ता है, लेकिन पूरा नहीं मुड़ता, तो उनको रिजेक्ट कर दिया जाता है। फिर कई लोगों ने ये बताया कि सर मेरे को तो कोई चोट भी नहीं लगी थी, बस एक्सरे भी नॉर्मल आया था, थोड़ी लड़ाई हो गई थी, उसमें किसी ने फिंगर ट्विस्ट कर दी और फिर मैंने मेरे को दवाई दे दी गई थी और मैं ठीक हो गया था, सूजन भी कम हो गई थी। लेकिन उसके कारण उनकी जो फिंगर का जो कि फुल मूवमेंट है वो कम हो जाता है, क्योंकि लिगामेंट टूट चुका होता है और जो ऊपर की जो रस्सियाँ होती हैं उनमें सूजन आ चुकी होती है और वो परमानेंट रह जाती है, उसके कारण उनका जो मूवमेंट है वो कम रहता है। कुछ लोगों ने बताया कि सर मेरे छोटा सा कांच चला गया था अंदर, या फिर कोई एक ग्लास का पीस अंदर रह गया था जो कि निकाल दिया था डॉक्टर ने, छोटा सा कट था उस पर स्टिच मार दिया था, या यहाँ पे छोटा सा कट था स्टिच मार दिया था, उसके कारण मेरे को ये थोड़ा सा जो एक निशान है उसके कारण रिजेक्ट हो गए हैं। या फिर जो बोलते हैं लोग कि सर थोड़ी सी उंगली सीधी नहीं होती है मेरी, जैसे ही उंगली ऐसी रह गई इतना सीधा नहीं होता है, इतनी तो होती है, पूरी सीधी नहीं होती। तो ये सब किसके कारण हुआ है? जो कट के कारण, जो जो इनकी स्ट्रक्चर हैं जो कि ये दिख रहे हैं टाइट टाइट, ये कट चुके होते हैं जिनको रिपेयर नहीं किया गया होता और उसके कारण वो रिजेक्ट हो, हो जाते हैं। कुछ लोग ये बोलते हैं कि सर ये तो मेरा बचपन से ही, जब से मैं पैदा हुआ मैं तब से ही मैं अपनी उंगली टेढ़ी देख रहा हूँ इतनी, लेकिन मुझे कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन जब वो फिजिकल एग्जामिनेशन में जाते हैं तो उनको पता चलता है कि इस टेढ़ेपन के कारण या इसके कारण जो यहाँ से कईयों की मुड़ी होती है या यहाँ से मुड़ी होती है उसके कारण वो रिजेक्ट हो जाते हैं। तो ये सब चीज़ें उनको पता होनी चाहिए अगर वो इसका एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं कि ऐसी जो भी प्रॉब्लम अगर उनको है तो एग्ज़ाम की तैयारी करने से पहले उनको डॉक्टर को दिखवा लें और उसको ठीक करवा लें और फिर निश्चिंत होकर अपने एग्ज़ाम की तैयारी करें। जो लोग इस टाइप की हाथ की प्रॉब्लम से परेशान हैं वो लोग specialist hand and micro surgeon से मिलें और अधिक जानकारी के लिए हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें। Thank you so much.